Oh my goodness दोस्तों, आखिर क्या बना दिया ये। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका अक्षय कुमार की एक और नई मूवी Mission Raniganj के ऑफिशियल ट्रेलर के रिव्यू के एपिसोड में। देखो भाई, आपको पता है कि अक्षय कुमार अगर कोई हटके कंटेंटदार मूवी बनाते हैं तो उनकी मूवी दोस्तों अक्सर ही बॉक्स ऑफिस में कमाल करती है। अभी कुछ महीने पहले ही दोस्तों OMG part two box office box office में सक्सेस रही है। अभी गाइस Mission Raniganj, यहाँ पे मुझे गाइस एक चीज कहने पे कोई आपत्ति नहीं होगी कि सही हुआ भाई साहब, thank God ये मूवी ओटीटी में ये लोग रिलीज नहीं कर रहे। ये एक ट्रू सिनेमैटिक एक्सपीरियंस है जो आपको थिएटर में ही दोस्तों मिल सकती है। तो बात करेंगे कि भाई कैसा है ये ट्रेलर, क्या कुछ है इसमें खास। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे भी एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमें सपोर्ट करें, हमारे मेहनत सफल करें, सब्सक्राइब कर लें और लाइक भी जरूर करें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे बात करें कि ट्रेलर कैसा है, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो स्टोरी है यानी कि Mission Raniganj the great Bharat rescue, ये एक ट्रू इवेंट के ऊपर आधारित है। एक ऐसा मिशन जो इम्पॉसिबल था, लेकिन गाइज अपने टेक्निक के जरिए जसवंत सिंह गिल, जिनको कैप्सूल गिल भी कहा जाता था, गाइज उन्होंने काफ़ी लोगों की जान बचाई थी और वो भारत का ही गाइज रेस्क्यू एक टेक्निक था। तो यहाँ पे इस मूवी में जसवंत सिंह गिल का जो रोल है वो कर रहे हैं none other than versatile Akshay Kumar. और गाइज वो अपने फील्ड में दोबारा आ चुके हैं, मतलब वो क्वालिटी वाले गाइज सिनेमा लेके आ रहे हैं। और गाइज इस मूवी में एक ऐसा सीन है, वो पानी से जब गाइज बाहर निकलते हैं, इस तरीके के गाइज जब जब सीन आए हैं तो मूवी आप लोग समझ लो कि भाई साहब पक्का हिट है। यहाँ पे गाइज अक्षय कुमार तो है ही इस मूवी में एज अ मैन लीड। इसके अलावा दोस्तों एक्ट्रेस के तौर पे आपको परिणीति चोपड़ा देखने को मिलेगी, जिनका काम इस ट्रेलर में भी दोस्तों काफी अच्छा लग रहा है। वहीं इसके अलावा दोस्तों बहुत से सपोर्टिंग आर्टिस्ट ऐसे हैं जो कि गाइज कह सकते हैं कि लेजेंड है, जैसे कि कुमुद मिश्रा, पवन मल्होत्रा, देवेंदु भट्टाचार्य, रवि किशन, इवन दोस्तों राजेश शर्मा भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। यानी कि यहाँ पे सपोर्ट में जो गाइस किरदार है वो सारे वर्सेटाइल हैं। बाकी गाइज यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि डायरेक्टर कौन है, और दोस्तों ये कॉम्बो जब भी आता है तो भाई साहब बॉक्स ऑफिस में भी और लोगों के दिलों में राज करता है, यानी कि टीनू सुरेश देसाई। आप लोग बोलोगे कि ये कौन है, भाई साहब आपने रुस्तम मूवी देखी थी गाइस, क्या ज़बरदस्त तरीके की गाइस उनके डायरेक्शन होते हैं। तो अक्षय कुमार की वो मूवी ब्लॉक ब्लॉकबस्टर रही थी और गाइस अभी ये मूवी भी होने वाली है क्योंकि यहाँ पे इनका डायरेक्शन अव्वल दर्जे का लग रहा है। बाकी गाइस अक्षय कुमार का जो किरदार है एक सिख के किरदार में वो देखने को लग मिल रहे हैं और आपको बताना चाहता हूं कि गाइस बिल्कुल ही ऑथेंटिक। और अक्षय कुमार जब भी दोस्तों सरदार बनते हैं, किसी से छुपा हुआ नहीं है कि भाई साहब बॉक्स ऑफिस में हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलता ही मिलता है। आप लोगों ने सिंह इज़ किंग देखा होगा या फिर दोस्तों केसरी, ज़बरदस्त। बाकी गाइज यहाँ पे स्टोरी आपको जैसे कि मैंने बताया कि एक रियल स्टोरी पे बेस है और एक ऐसा मिशन जो कि सबको लग रहा था कि इम्पॉसिबल है, लेकिन गाइज अक्षय कुमार ने कह सकते हैं कि अपने जान को जोखिम में डाला और नीचे वो गए और कहीं ना कहीं दोस्तों उन्होंने इस मिशन को सक्सेसफुली पास किया। और यहाँ पे आप लोग अगर सोच रहे हो कि ये एक बस मिशन वाली मूवी है, लेकिन गाइज अगर आप लोग थिएटर में जाके इसको देखोगे तो इसके वीएफएक्स पे ध्यान दो, सिनेमैटिक गाइज जिस तरीके से शॉट्स लिए गए हैं आप लोग उस पर ध्यान दो। ये वाला सीन जो गाइज पानी सा आता है फोर्सफुली, ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है थिएटर में दोस्तों, कितना अच्छा लगेगा। बाकी बीजीएम भी दोस्तों इतना अच्छा लग रहा है, मतलब जब ट्रेलर में दोस्तों इतना मज़ा आ रहा है तो जब मूवी देखेंगे कितना मज़ा आएगा। तो गाइज मेरे हिसाब से ये जो मूवी है श्योर शॉर्ट ब्लॉकबस्टर है। बाकी तो जब मूवी देखेंगे तब बात करेंगे। बाकी गाइज वीडियो खत्म करने से पहले एक सीन के बारे में मैं गाइज आपको बताना चाहता हूं कि जो काफ़ी गाइज मुझे अच्छा लगा, एक नहीं इवन दो। एक तो लास्ट वाला दोस्तों जो प्रेयर वाला सीन था, वाहेगुरु वाला सीन, लिटरली गाइज आउटस्टैंडिंग। और यहाँ पे अक्षय कुमार जिस तरीके से पंजाबी में दोस्तों बोल रहे हैं, भाई बहुत ही ज़्यादा गाइज लग रहा है कि मेहनत किया गया है यहाँ पे अक्षय कुमार द्वारा। और गाइज यहाँ पे एक वो वाला सीन जब वो माइनर्स को बचाने की बात करते हैं कि हम अपनी तरफ से हर संभव कोशिश कर रहे हैं, और वहाँ से गाइज जो परिवार वाले होते हैं यानी कि उन माइनर्स के, वो गाइज अक्षय कुमार को थप्पड़ मारते हैं, बंदा कुछ नहीं कहता गाइज। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि यार ये कुछ सीन ऐसे हैं जो गूज़बम्प दे देते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा गाइज ये ट्रेलर में ही इतने गाइज इम्पैक्टफुल लग रहे हैं, तो ज़रा सोचिए मूवी जब देखेंगे तो ये कैसा लगेगा। तो कुल मिला के दोस्तों ये जो ट्रेलर है मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मुझे लग रहा है कि ये मूवी ये थिएटर वाली मूवी है, इसको थिएटर में ही एक्सपीरियंस किया जाना चाहिए। और अक्षय कुमार टीनू सुरेश देसाई के साथ आ रहे हैं, फिर तो बवाल होना तय है। और आजकल दोस्तों कंटेंट बेस्ड मूवी ज़्यादा चल रही है, ट्रू इवेंट वाली मूवी ज़्यादा चल रही है। आपको कैसा लगा ट्रेलर बताओ। मैं तो भाई पाँच में से साढ़े चार स्टार इसको देना चाहूँगा। अपनी राय कमेंट में तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।